Hello friends, welcome to my YouTube channel. और कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब ठीक होंगे। और आज हम बनाने वाले हैं ये टेस्टी चटपटा gajar ka achar. इसमें हमने अदरक और लहसुन भी मिक्स किया हुआ है, एक तरह से ये मिक्स अचार है और ये बहुत ही टेस्टी बन करके तैयार होता है फ्रेंड्स, और झटपट तैयार हो जाता है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं इसे। और यहाँ पर ले लिया है हमने 200 ग्राम गाजर और इसको अच्छी तरह से धुल करके इस तरह से मोटे मोटे टुकड़ों में कट कर लिया है। और साथ में है 100 ग्राम अदरक और 100 ग्राम लहसुन। तो इन सारी चीज़ों को हमने कट करके एक घंटे के लिए धूप में दिखा दिया था ताकि इसका जो मॉइस्चर है वो पूरी तरह से निकल जाए। और आप भी ऐसा ही करें, अगर धूप नहीं है तो एक से डेढ़ घंटा आप पंखे की हवा में फैला सकते हैं। इसी के साथ यहाँ पर यूज़ करेंगे कुछ मसाले। डेढ़ चम्मच methi dana लिया हुआ है और साथ में है एक चम्मच सौंफ। ये दोनों खड़े मसाले हैं। और इसी के साथ हम लेंगे सरसों, एक से डेढ़ चम्मच कुटा हुआ सरसों है, इसे sarso ki daal भी बोलते हैं। और साथ में है चौथाई चम्मच kalonji या मंगरेल। और यहाँ पर यूज़ करने वाले हैं हम 50 ग्राम तक विनीगर। इसकी जगह पे आप नींबू का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। चलिए बनाना शुरू करते हैं इसे। यहाँ पर ले लिया है एक पैन और पैन में हमने 100 से 150 ग्राम तक तेल डाल दिया है। सरसों का तेल लिया है यहाँ पर हमने और इसको पूरी तरह से हम गर्म हो जाने देंगे। तो जब तक तेल गर्म होता है तब तक हम दूसरा काम कर लेते हैं। अब यहाँ पर रखेंगे एक पैन और जो खड़े मसाले हमने लिए हैं ना, मेथी और ये जो सौंफ है, इसको हम थोड़ी देर के लिए भुनेंगे और इसको बस कुछ ही देर के लिए भुनना है ताकि इसका मॉइस्चर जो है निकल जाए। हमें बहुत ज़्यादा इसको भुनना नहीं है, बस इतना ही कि ये मसाले पूरी तरह से सूख जाएं, इनके अंदर की नमी पूरी तरह से निकल जाए। ही में डाल देंगे kalonji को भी। सारे मसाले अच्छी तरह से ड्राई हो चुके हैं, तो बस इतना ही करना था। अब इधर देख लेते हैं, तेल भी हमारा अच्छी तरह से गर्म हो चुका है। अब इसी गर्म तेल में हम जो लहसुन लिए हैं उसको डाल देंगे और हाफ फ्राई करेंगे इसे। बहुत ज़्यादा हमें फ्राई नहीं करना है, इसको बस उतना ही फ्राई करना है कि बस हल्का सा एक कलर आ जाए, बस ये क्रंच इसका बना रहे। लहसुन को एक मिनट भुनने के बाद हम डाल देंगे अदरक को भी, ताकि वो भी अच्छी तरह से इसमें फ्राई हो जाए। फ्राई मीन्स बहुत ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, इतना ही फ्राई कि उसके अंदर का जो मॉइस्चर है थोड़ा ख़त्म हो जाए। बस एक से डेढ़ मिनट हमें इस तरह से फ्राई करना है चलाते हुए।
और क्रंच बरकरार रहे, इसका भी ध्यान रखना है। अब यहाँ पर लहसुन अदरक को फ्राई करते हुए एक से डेढ़ मिनट हो चुके हैं और ये रेडी हो चुका है। आप देख सकते हैं इसका कलर भी हल्का हल्का चेंज हो गया है। तो इसे एक स्ट्रेनर की सहायता से हम निकाल लेंगे। और जब भी हम ये फ्राई करें तो इस बात का ध्यान रखिए कि गैस का फ्लेम लो टू मीडियम होना चाहिए। तो इसे अब हम निकाल लेते हैं और गैस का फ्लेम अभी हम ऑफ़ कर देते हैं ताकि तेल थोड़ा सा ठंडा हो जाए। तेल को हमें उतना ही ठंडा करना है कि जब हम गाजर और मसाले डालें तो वो जले नहीं और गाजर की जो फीलिंग है वो फ्राई वाली ना आए, क्रंच बरकरार रहे, बस इतना ही तेल हमें ठंडा करना है। तो अब हम डाल देंगे इसके अंदर गाजर और साथ ही में डाल देंगे हम एक चम्मच हल्दी और हल्दी के साथ ही हम डाल देंगे यहाँ पर लाल मिर्च का पाउडर। और लाल मिर्च का पाउडर आप उतना ही डालिए जितना आपको तीखा पसंद हो, उसी के अनुसार यहाँ पर आप ऐड करें। और इसी के साथ हम डालेंगे sarso ki daal, साथ ही में डाल देंगे फ्राई किए हुए लहसुन और अदरक को भी। और अब कर लेंगे थोड़ा सा मिक्स। और इसको मिक्स इसलिए कर रहे हैं कि जो तेल गर्म है तो उसमें हल्दी और सरसों का जो थोड़ा सा कच्चापन है वो ख़त्म हो जाए, बस इतना ही। अब यहाँ पर डालेंगे ये खड़े मसाले जो हमने भुने थे, अब इसके अंदर हम डाल देते हैं। और खड़े इसलिए डाल रहे हैं फ्रेंड्स, ये बहुत ही यमी लगेगा, आप ज़रूर ट्राई करिएगा इस तरह से। इसके अंदर ये जो है हार्डनेस नहीं रहेगी बिल्कुल भी, ये अच्छे से फूल जाएंगे अचार के साथ ही और बहुत ही टेस्टी लगते हैं। और साथ में डाल देंगे हम यहाँ पर स्वाद के अनुसार नमक। नमक यहाँ पर थोड़ा सा अधिक डालना चाहिए अचार में, कोई सा भी अचार हो, जब तक नमक नहीं रहेगा वो टेस्टी नहीं लगेगा, चटपटा नहीं लगेगा। तो आप नमक डालें यहाँ पर थोड़ा सा अधिक करके। अब सारी चीज़ों को करेंगे अच्छे से मिक्स। और इस तरह से आप बनाएंगे ना फ्रेंड्स अचार को, तो ये एकदम मार्केट वाली फीलिंग आती है इसके अंदर। तो आप इस तरह से ज़रूर एक बार ट्राई करिए। और मिक्स करने के बाद यहाँ पर हम सबसे लास्ट में डालेंगे विनीगर। विनीगर डालने से अचार जो है सेफ हो जाता है, थोड़ा सा खट्टापन भी आ जाता है। और आप यहाँ पर विनीगर ना डालना चाहें तो यहाँ पर चार से पाँच नींबू के रस को भी ऐड कर सकते हैं। और चाहे तो एक या डेढ़ चम्मच आमचूर पाउडर भी ऐड कर सकते हैं, उससे भी खट्टापन इसके अंदर आ जाएगा। और सबसे बड़ी बात, अचार को सेफ रखना हो ज़्यादा दिनों तक तो इसको कभी भी किसी भी जार में, शीशे के जार में रखें और फुल सरसों का तेल उसके अंदर डाल दें तो काफ़ी लंबे टाइम तक अचार सेफ़ रहता है। और ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा अचार पूरी तरह से रेडी हो चुका है खाने के लिए। ये एक दिन के बाद का क्लिप है और ये पूरी तरह से रेडी है और ये कितना देखने में सुंदर लग रहा है फ्रेंड्स। आप इसको किसी भी खाने के साथ खाइए, बहुत ही टेस्टी लगता है। आप मार्केट का अचार भूल जाएंगे, यकीन मानिए ये इतना टेस्टी होता है। और आप इसको स्टोर करके रखेंगे तो शीशे के जार में रखिए या शीशे के टिफ़िन में रखिए, पर शीशे के ही बर्तन में आप रखिए। तो यदि आपको मेरी रेसिपी पसंद आती हो तो प्लीज़ लाइक शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना बिल्कुल भी ना भूलें फ्रेंड्स, ताकि आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thanks for watching.